इस वीडियो में हम बात करेंगे फाउल पॉक्स यानी मुर्गियों का चेचक। इसमें हम बीमारी के लक्षण और उपचार के बारे में भी बताएंगे। चेचक एविपोक्सवायरस के कारण होता है। यह चेचक बड़े मुर्गी मुर्गियों में कम होता है, लेकिन छोटे चूजों में अधिक होता है और इस बीमारी के कारण 50 परसेंट तक मुर्गियां मर जाती हैं। यह बीमारी छुआछूत जैसी होती है, एक मुर्गी दूसरे मुर्गी के साथ में रहने पर और कुछ केस में होता है कुछ कीड़े काटने के कारण भी यह बीमारी फैलती है। जिन मुर्गियों में हुआ है उन सभी मुर्गियों और चूजों को अलग करके रखना चाहिए, नहीं तो बीमारी फैल जाता है। चेचक के लक्षण की बात करें तो मुर्गे मुर्गियों में यह वाट यानी फफोले जैसा दिखाई देता है केस के ऊपर। छोटे चूजों में यह मुंह, नाक, आँख के पास में दिखाई देता है। आँख नाक से पानी आना, खाना कम खाना, वजन घटने लगना, बड़ी मुर्गियां कम अंडा देती हैं। इसका असर दो तीन हफ्ते तक रहता है। मुर्गियों के मरने का कारण की बात करें तो जो फफोले पड़ते हैं, फफोले बड़े हो जाते हैं जिससे मुंह नहीं खुलता, दर्द होता है और खाना नहीं खाती, इससे भी मर जाता है। दूसरा कारण, आँख के पास फफोले इतना बड़ा उभार बनाते हैं कि आंखें बंद सी हो जाती हैं और सामने दिखता नहीं, जिससे भोजन भोजन ढूंढने में उनको दिक्कत होता है। तीसरा कारण, नाक से पानी आने से सांस लेने में दिक्कत होती है और मुंह से सांस लेने लगते हैं। चेचक से बचाव की बात करें तो चूजों को 21 दिन के बाद डिवार्मिंग कर लेना चाहिए और छः हफ्ता यानी 42 से 45 दिन की उम्र होने पर फाउल पॉक्स का वैक्सीन दे देना चाहिए। इसका बूस्टर 16 हफ्ते के बाद लगाना चाहिए। यह वैक्सीन दशमलव दो एम एल छोटे सिरिंज की मदद से चमड़े में या पंख के मांस में देना चाहिए। यह वैक्सीन बड़े मुर्गियों मुर्गों में वर्ष में एक बार दिया जाना चाहिए। मुर्गियों में चेचक के उपचार की बात करें तो इसमें होस्ट्रासाइक्लिन नाम का पाउडर होता है, जो कि पाँच ग्राम दो लीटर पानी में घोल के पिलाना होता है, या फिर दूसरा पाउडर टेट्रासाइक्लिन पाउडर ले सकते हैं, जो ढाई ग्राम दो लीटर पानी में घोल के पिलाया जाता है। इसके साथ में जो शीशी में दिख रहा है उसको विमरल लिक्विड बोलते हैं। दो एम एल विमरल लिक्विड एक लीटर पानी में घोल करके पिलाने के लिए दीजिए। और जो ऊपर हिमैक्स क्रीम है वो घाव पे लगा सकते हैं, इससे मक्खी नहीं बैठेगी और उसके आगे इन्फेक्शन नहीं बढ़ेगा। घरेलू उपचार में चेचक के दानों के ऊपर हल्दी पाउडर और एलोवेरा को समान रूप में मिला करके लगाना चाहिए।